हाय, कैसे हैं सब लोग? मेरे ख्याल से ठीक हो गए, और अगर ठीक नहीं भी हो ना तो ऐसे चिंता वगैरह करने की जरूरत नहीं है ना, ठीक हो जाओगे, ठीक हो जाओगे, बस थमे रहो यार, है ना। वीडियो की स्टार्टिंग करने से पहले यार मैं एक चीज आप लोगों से रिक्वेस्ट भी करना चाहता हूं और बोलना भी चाहता हूं यार, ये वीडियोस क्यों नहीं शेयर कर रहे हो यार अपने फ्रेंड्स लोगों से? क्यों कंटेंट पसंद नहीं आ रहा क्या? अगर नहीं आ रहा तो बता के जाओ कि नहीं पसंद आ रहा, और अगर पसंद आ रहा है अभी तो फैलाओ ना वीडियो को यार। रोशन और मैं मिलके आप लोगों के लिए काम कर रहे हैं, मतलब हम हमारे लिए भी कर रहे हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप लोग के लिए कर रहे हैं यार। प्लीज यार, अगर कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को फैलाओ यार, प्लीज यार, रिक्वेस्ट है ना, पसंद आ रहा है तो ही करना, ठीक है। और अब बिना बकवास करे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं ना, पढ़ाई सॉरी पढ़ाई वगैरह कर लेते हैं, देखते रहो। Okay, so hello and welcome to the channel everyone. यार ये वीडियो क्या है, ये वीडियो क्या है? अरे हमारी एक सीरीज चल रही है pair of linear equations in two variables की, ये उस सीरीज का तीसरा वीडियो है। पहले वीडियो में क्या पढ़ा था? अबे जो पहली बार आया ना, जो पहली बार इस चैप्टर को पढ़ रहा है, पहला वीडियो तो देख ही लेना यार, इसके लिए सॉरी है ना, अभी रुको जरा। हेलो, आ, नहीं यार मैं अभी शूट कर रहा हूं। ओके भाई, हाँ सॉरी यार, ये कॉल वॉल आ जाते हैं ना। हाँ यार मैं क्या बोल रहा था, मैं ये बोल रहा था, क्या बोल रहा था, मैं क्या बोल रहा था, क्या बोल रहा था, क्या बोल रहा था, हाँ हाँ मैं ये बोल रहा था कि मेरी एक सीरीज चल रही है pair of linear equations in two variables की, उसका ये तीसरा वीडियो है। क्यों? पहला वीडियो क्या है? पहला वीडियो इंट्रोडक्शन दिया कि पूरे चैप्टर में करने क्या वाले हैं और है क्या चैप्टर में, वो बड़ा मजेदार वीडियो, और उस वीडियो को देख लिया ना तो पूरा चैप्टर आसान लगने लगेगा, ठीक है। दूसरा video was about graphical method. क्या graphical मेथड की मदद से यह पता करा कि दो Linear Equations इन दो Variables के कितने सॉल्यूशन होंगे, और अगर एक सॉल्यूशन होगा तो वो सॉल्यूशन होगा क्या, ठीक है। अगर आप लोग फॉलो नहीं कर रहे हो सीरीज, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, कुछ पल्ले नहीं पड़ रहा है कि मैं क्या बोल रहा हूं सर, क्या बोल रहे हैं, अरे तो भैया पुराने वीडियोस देख के आओ, है ना, फिर मजा आएगा इस वीडियो में। ऑलराइट, इस वीडियो में क्या बताने वाले हो यार, देखो यार, जिन लोगों को graphical मेथड आता है और जिन लोगों को नहीं आता, हाँ जिन लोगों को graphical मेथड आता है यार, वो क्या करो, graphical मेथड की मदद से क्या करते थे, सॉल्यूशंस पता करते थे कितने सॉल्यूशंस हैं। अगर दो लाइंस पैरेलल आ रही हैं, मतलब ये एक Linear Equation दो variable की लाइन, ये दूसरे Linear Equation के दो variable की लाइन, अगर वो पैरेलल आ रही है तो एक भी सॉल्यूशन नहीं है, लेकिन उसके लिए ग्राफ बनाना पड़ता था, है ना। अगर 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 कोइंसिडेंट आ रही है, मतलब क्या, अरे एक के ऊपर एक आ रही है तो बहुत सारे सॉल्यूशन है ना। और अगर अगर इंटरसेक्टिंग आ रही है, मतलब सिर्फ एक ही पॉइंट पे मीट कर रही है, तो वो पॉइंट ही सिर्फ एक सॉल्यूशन है, सिर्फ एक सॉल्यूशन, unique solution.
लेकिन यार वो ग्राफिकल मेथड है, मतलब ग्राफ वगैरह बनाने में ना बहुत टाइम लग जाता था, मतलब बहुत तो नहीं कह सकते बट लग जाता था फिर भी टाइम, है ना। क्या कोई ऐसा तरीका है जिसकी मदद से वो ग्राफ नहीं बनाना पड़े और ऐसी पता चल जाए कि कितने सॉल्यूशन होंगे, यूनिक होगा या फिर infinitely many solutions होंगे, या फिर या फिर या फिर अब एक भी सॉल्यूशन नहीं होगा, no solution. क्या कोई तरीका है? ये वीडियो वो तरीका है, तो देखते रहो, मजा आने वाला है। छोटा सा है ना, और इस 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 कॉन्सेप्ट के ऊपर क्या क्वेश्चंस बनते हैं वो भी करवाऊंगा, ठीक है, देखते रहो बस। ऑलराइट गाइस, तो मैंने बोर्ड पर दो Linear Equation लिखी हुई है दो Variables की। पूरे चैप्टर में जैसा कि मैंने बताया है कि एक ही चीज करनी है, x और y की वैल्यूज फाइंड आउट करना है, ठीक है, मतलब सॉल्यूशन निकालना है इक्वेशंस का, है ना। करते कैसे हैं? ग्राफिकल मेथड आता है, एलिमिनेशन मेथड आता है, सब्स्टिट्यूशन मेथड आता है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड आता है। अगर नहीं आता तो क्या कर रहे हो, वीडियोस देखो यार, ठीक है यार। लेकिन यार सॉल्यूशन निकालने से पहले समझना, आपको मान लो एक जगह पे जाना है, आप लोग को एक जगह पे जाना है, तो पहले पता करना पड़ेगा कि वो जगह पे जाने के लिए कौन सी रोड ले जाएगी, है ना। उसी रोड पे चलना स्टार्ट करोगे ना तो यार सॉल्यूशन निकालने से पहले पता तो करना पड़ेगा कि कितने सॉल्यूशन है, या फिर ऐसा कहूं कि सॉल्यूशन है भी कि नहीं है, उस रोड पे वो जगह है भी कि नहीं है, तभी तो उस रोड पे चलना स्टार्ट करोगे। सही बोल रहा हूं ना? तो वैसे यार सॉल्यूशन निकालने की प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले ये पता करना जरूरी है, और आप लोग हमेशा पता करोगे, याद रख लो, है ना, क्या कि सॉल्यूशन है भी कि नहीं है। अभी तीन केसेस होते हैं ना, no solution मतलब सॉल्यूशन नहीं है, और उस केस में उस रोड पे चलने की जरूरत ही नहीं है, मतलब सॉल्यूशन निकालने की जरूरत ही नहीं है। कोई भी method, graphical, cross multiplication, substitution, elimination use करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि सॉल्यूशन ही नहीं है। समझ में आ रहा है? ठीक है। दूसरा केस कौन सा? Infinitely many solutions, मतलब बहुत सारे सॉल्यूशन है तो निकालते थोड़ी बैठेंगे। समझ में आ रहा है ना? निकालते थोड़ी बैठेंगे इतने सारे सॉल्यूशंस, इतना टाइम ही नहीं है, है ना। तो उस केस में भी सॉल्यूशन नहीं निकालना है, सिर्फ और सिर्फ एक ही केस में निकालना है। आप लोग का काम आसान है, क्या? unique solution में पता करना है कि सॉल्यूशन है क्या, ठीक है। लेकिन यार ग्राफिकल मेथड से तो पता लग जाता था कि कितने सॉल्यूशन है, no solution है, इनफाइनाइट है कि आ, क्या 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 भूल गया मैं, भूल गया, समझ गए होगे। हाँ यार, तो यार ग्राफिकल मेथड बड़ा था, ठीक है। क्या कोई और तरीका है? है। उसके लिए आप लोग को जनरल फॉर्म समझना जरूरी है। यही होता है ना, कोई भी पेयर ऑफ Linear Equations ऐसी ही तो दिखती है, ऐसी ही दिखती है ना, देख लो देख लो, ये ऐसी सेम दिख रही होगी। अभी अभी और समझ में आएगा क्या। अगर मैं आप लोगों से पूछूं a1 की वैल्यू क्या है, तो आप लोग बोलोगे प्लस टू, सही है ना। a1 क्या है? x का coefficient, जो x के आगे नंबर लिखा हुआ है आसान भाषा में टू है ना, प्लस टू। B1 की वैल्यू क्या है? b1 is what, y का coefficient, जो y के साथ नंबर लिखा हुआ है, प्लस थ्री। c1 क्या है? अरे कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म कितनी है? सेवन दिखती रही है? नहीं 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 यार, ये गलती मत करना ना, ये ये गलती मत करना है ना। क्या कांस्टेंट यार समझो, उस वहां पे देखो तो कांस्टेंट टर्म है वो लेफ्ट हैंड साइड लिखी है, कहां लिखी है? लेफ्ट हैंड साइड लिखी है। इसका मतलब आपको अपनी कांस्टेंट वैल्यू जो है उसको लेफ्ट हैंड साइड लाना पड़ेगा, ठीक है। तो सेवन लेफ्ट हैंड साइड आके माइनस वन बन जाएगा। तो ये गलती मत करना ना, प्लस माइनस की गलती मत करना। अगर कोई पूछे कि सी वन की वैल्यू कितनी है तो आप बोलोगे माइनस सेवन। अगर मैं आप लोगों से पूछूं a2 की वैल्यू कितनी है तो आप लोग बोलोगे सिक्स। अगर पूछूं b2 की वैल्यू कितनी है तो आप लोग बोलोगे क्या फाइव। अगर मैं पूछूं c2 की वैल्यू कितनी है तो क्या बोलोगे, क्या बोलोगे इलेवन नहीं माइनस इलेवन। समझ में आ रहा है? तो यार जो मैं बताने वाला हूं उसके लिए ये समझना जरूरी है, मतलब a1 a2 b1 b2 c1 c2 की वैल्यूज पता होना जरूरी है। कोई भी Linear Equation अगर इस फॉर्म में नहीं दिख रही है तो पहले बना लेंगे, बताऊंगा उसको भी, ठीक है। अभी समझो तीन केसेस क्या है। अगर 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 a1 अपॉन a2 की वैल्यू, b1 अपॉन b2 की वैल्यू, c1 अपॉन c2 की वैल्यू इक्वल आ जाए, मतलब जब आप अपने a1 a2 की वैल्यू, b1 b2 की वैल्यू, c1 c2 की वैल्यू यहां पे रखो और तीनों का जो रेशियो है वो इक्वल आ जाए, मतलब मतलब यहां पे लिख देता हूं मैं इनफाइनाइट solutions. कितने solutions? बहुत सारे solutions होंगे। अगर ऐसा आ जाता है तो सॉल्व नहीं करना है, याद रखना, ठीक है। दूसरा केस कौन सा है? दूसरा केस है अगर आपके a1 अपॉन a2 की value not equal to b1 upon b2 की वैल्यू, मतलब अगर आपके a1 a2 की वैल्यू और b1 b2 की वैल्यू अगर दोनों का रेशियो इक्वल नहीं आ रहा है, इसका मतलब क्या, unique solution. और इस सॉल्यू सॉरी इस केस में आप लोग को सॉल्व करना पड़ेगा। यहां पे लिख देता हूं मैं unique solution, ठीक है, बस यूनिक लिख रहा हूं ना, टाइम वाइम वेस्ट नहीं करना ना। तीसरा केस कौन सा, समझना, अगर अगर a1 अपॉन a2 की value is equal to b1 upon b2 की वैल्यू, बट इन दोनों की वैल्यू c1 अपॉन c2 की वैल्यू इक्वल नहीं है। समझना, अगर आप अपने a1 a2 की वैल्यू, b1 b2 की वैल्यू, c1 c2 की वैल्यू यहां पे रखो तो ये दोनों तो इक्वल आ जाए, पर ये दोनों जो आए हैं वो c1 अपॉन c2 की वैल्यू के इक्वल नहीं आए। इस केस में आपको सॉल्व ही नहीं करना है, मतलब क्या, no solution. कौन सा सॉल्यूशन, यहां पे लिख देता हूं मैं no solution. समझ में आया? तो बेसिकली अगर ये दोनों चीजें आ जाएं तो सॉल्व नहीं करना, और यह है तो सॉल्व करना है। समझ में आ रहा है? मैं यहां पे और अच्छे से इसको दिखा देता हूं डब्बा बना के। ये पहला केस, ये दूसरा केस गाइस, और ये आपका तीसरा केस। सही लग रहा है बोर्ड रंग बिरंगा सही लग रहा होगा, थोड़ी बहुत राइटिंग इधर उधर हो जाती है ना। तो यार ये है, ये करना कैसे करना है जरा देखो, इस क्वेश्चन में लगा के देखते हैं। पहले बोर्ड में डालू, देखते रहो, मजा आएगा। ऑलराइट गाइस, तो अब जरा क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है। ये तीन केसेस मैंने यहां पे लिख दिए हैं। आई मतलब आई मतलब I infinitely many solution, U मतलब unique solution, एन मतलब no solution, ठीक है। अब जरा चेक करते हैं वैल्यूज रख के। तो करना क्या है, बस a1 a2 और b1 b2 c1 c2 की वैल्यूज ही तो लिखनी है। लिख देते हैं जल्दी से, डायरेक्ट समझ में आ रहा है, डायरेक्ट करेंगे, डायरेक्ट है ना। a1 की वैल्यू टू, बी, ए टू की वैल्यू सिक्स, तो यहां पे लिख दिया टू अपॉन सिक्स, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है। b1 की वैल्यू प्लस थ्री, बी टू की वैल्यू प्लस फाइव, तो यहां पे लिख दिया थ्री अपॉन फाइव, कोई दिक्कत तो नहीं। इसको मैं थोड़ा अच्छे से लिख देता हूं टू अपॉन सिक्स, ठीक है। सी वन की वैल्यू कितनी, माइनस सेवन है ना, सेवन मत गलती मत कर देना, माइनस सेवन, सी टू की वैल्यू माइनस इलेवन, तो यहाँ पे लिखा माइनस सेवन माइनस इलेवन। अगर आप लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है तो इसको यहाँ पे ला के लिख लो, है ना। चलो मैं लिख देता हूं आप लोग के लिए, minus seven is equal to zero, Minus eleven is equal to zero. दोनों को उधर ले आया है ना, शॉर्ट फॉर्म में करा है मैंने, हाँ ठीक है। तो क्या क्या ये तीनों वैल्यूज इक्वल है क्या? अबे नहीं है इक्वल, ठीक है। करके देख लो, टू बाई सिक्स कितना होता है, वन बाई थ्री होता है, वन बाई थ्री क्या थ्री बाई फाइव के बराबर होगा? करके देख लो कैलकुलेटर पे भी अगर नहीं समझ में आ रहा तो जाहिर सी बात है बराबर नहीं है। आप डेसिमल फॉर्म में भी निकाल के देख लो, ये दोनों वैल्यूज बराबर नहीं है, बराबर नहीं है। तो कौन सा केस है, कौन सा केस है? हाँ अभी मैंने सी वन सी टू नहीं लिखा है, लेकिन क्या डायरेक्ट दिख गया? कौन सा केस है? A one by A two is not equal to B one by B two. कौन सा केस है ये? A one by A two is not equal to B one by B two आ रहा है, दोनों वैल्यूज इक्वल नहीं आ रही। कौन सा केस, कौन सा केस? इस केस में दोनों इक्वल है, इस केस में दोनों इक्वल है, इस केस में दोनों अनइक्वल है, इसका मतलब unique solution. सर इतना आसान है? हाँ इतना आसान है पता करना, बस A one A two B one B two C one C two की वैल्यूज पता होना चाहिए। आप लोग सोच रहे हो कि यहाँ पे मैंने सी वन सी टू नहीं लिखा, अरे यार मतलब ही नहीं है ना यार, क्योंकि देखो ना दोनों केस में तो ये दोनों इक्वल है, बस इसी केस में ये दोनों इक्वल नहीं है। और वो केस कौन सा है? unique solution. तो सी वन सी टू की वैल्यू लिखने की जरूरत ही नहीं है। और इसी केस में आपको सॉल्यूशन निकालने पड़ते हैं, इसी केस में आपको वो सॉल्यूशन, वो unique solution पता करना पड़ता है गाइस। तो ऐसे पता करते हैं, ठीक है। unique solution मेरे ख्याल से इससे ज्यादा आसान क्या हो सकता है। कुछ और क्वेश्चंस देख लेते हैं, उनमें भी पता करते हैं कि कितने सॉल्यूशंस होंगे, ठीक है, देखते रहो। हाँ यार, तो अब जरा जल्दी जल्दी करते हैं। आ, क्या करना है, दो Linear Equations दी हुई है, ठीक है। अरे डरना नहीं है ना, ये 15 बाई टू देख के, फ्रैक्शन देख के बहुत लोग डर जाते हैं, नहीं डरने की जरूरत नहीं है। बस ये चेक करो कि क्या आप अपने a1 की वैल्यू डायरेक्ट बता पा रहे हो। A1 की वैल्यू प्लस सिक्स, बी वन की वैल्यू प्लस फाइव, सी वन की वैल्यू, अरे इस बार कांस्टेंट इधर ही लिखा हुआ है माइनस इलेवन, ए टू की वैल्यू कितनी, ए टू की वैल्यू नाइन, बी टू की वैल्यू कितनी, B two is fifteen by two. अरे डरने की जरूरत नहीं है, वाई का coefficient फ्रैक्शन में हो सकता है ना। क्या डायरेक्ट बी टू की वैल्यू बता पा रहे हो? हाँ बता पा रहे हैं। बी टू क्या है, वाई के आगे जो लिखा हुआ है, यहाँ पे वाई के आगे क्या लिखा है, प्लस फिफ्टीन बाई टू, तो ये है आपके बी टू की वैल्यू। डरने की जरूरत नहीं है यार, बनेगा ना बनेगा, ठीक है। सी टू की वैल्यू कितनी, माइनस ट्वेंटी वन रख दो, क्या A one upon A two लिख देते हैं पहले, तो सिक्स अपॉन नाइन लिख दिया, B one upon B two लिख देते हैं, फिर five upon five upon fifteen by five upon fifteen by two ऐसा लिख दूं, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है। Minus eleven upon minus twenty one, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है। जरा थोड़ा फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं, अभी मैं बीच में कोई साइन नहीं लगा रहा ना। थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, तो ये आया टू बाई थ्री, ठीक है। ये सबसे नीचे वाला कहाँ जाता है, सबसे नीचे वाला चला जाता है सबसे ऊपर, ऐसी होता है ना, जिसको ये नहीं पता कि ऐसा क्यों होता है, चैनल पे वीडियो है ना, ये, ये अपने मजेदार मजेदार वाले मैथ्स में, फन मैथ्स में है ये, है ना। तो ये टू यहाँ पे जाके ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो टू इंटू फाइव हो जाएगा टेन, ये आ जाएगा टेन बाय फिफ्टीन, यहाँ पे लिखता हूं मैं, ये आ जाएगा टेन बाय फिफ्टीन, ऐसे आएगा, टू इंटू फाइव हो गया ten, ten by fifteen, ten by fifteen को फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे तो फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये भी आ गया आपका टू बाई थ्री। समझ में आ रहा है, ठीक है। मतलब ये दोनों चीजें तो इक्वल आ गई, कोई दिक्कत तो नहीं। माइनस से यहाँ पे माइनस कट जाएगा, ठीक है। इलेवन बाई ट्वेंटी वन तो सिंप्लीफाई नहीं होगा, तो ये रहेगा आपका इलेवन बाई ट्वेंटी वन।
सही है। अब यार ये दोनों तो इक्वल है, लेकिन ये नॉट इक्वल है। कौन सा केस है, कौन सा केस है, जरा देखो इसको, कौन सा केस है, ध्यान से यहाँ पे देखो कौन सा केस है, ये वाला केस है। A1 by A2 is equal to B1 by B2 but not equal to C1 by C2, मतलब क्या, no solution. समझ में आया? अब इतना आसान है, इतना आसान है, ठीक है। तो गाइस अगर ऐसा कुछ आ जाए, मैंने क्या बोला, सॉल्यूशन निकालने की प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले ही पता कर लेना ये चीज की कितने सॉल्यूशन है। और यार अभी तो मैं बता रहा हूं, इसे थोड़ा सा टाइम लग रहा होगा क्योंकि मैं आप लोग को समझाना चाहता हूं, लेकिन जब आप लोग करोगे समझ के तो यार ये करने में ना दस सेकंड भी नहीं लगता। और कुछ कुछ बच्चे जब प्रैक्टिस हो जाती है ना तो देख के ही बता देते हैं कि कितने सॉल्यूशन होंगे, मन में ये डिवाइड कर लेते हैं कि क्या तीनों चीजें इक्वल होंगी, नॉट इक्वल होंगी, समझ गए क्या केस चल रहा है ना। तो यार इतना इतना आसान है और इतनी जल्दी हो जाता है। तो इस केस में, इस पर्टिकुलर केस में no solution, no solution का मतलब क्या, यहां पे मैं बड़ा सा एन बना देता हूं। no solution का मतलब क्या, करना ही नहीं है सॉल्यूशन, निकालना ही नहीं, क्योंकि आएगा ही नहीं। अब कुछ और क्वेश्चंस देखो। ऑलराइट गाइस, यार बोर्ड पर मैंने दो Linear Equation लिख दी है। पहले एक रिक्वेस्ट यार, पहले मैं चाहता हूं, दिल से चाहता हूं कि पहले आप खुद ट्राई करो, खुद से बनता है तो अच्छा लगता है यार, नहीं बने ना तो देखना, कोई दिक्कत नहीं है, मैं करता हूं, ठीक है यार। तो a1 की वैल्यू कितनी दिख रही है, माइनस थ्री, जल्दी करेंगे ना, a1 की वैल्यू माइनस थ्री दिख रही है यार। अगर direct a1 b1 c1 a2 b2 c2 की वैल्यू नहीं समझ पा रहे हो या नहीं बता पा रहे हो तो पहले थोड़ा नॉर्मल फॉर्म में, आसान फॉर्म में क्वेश्चन को कन्वर्ट कर लेना, मैं एक आध क्वेश्चन करा दूंगा। जरा देखो, हाँ यार, तो a1 की वैल्यू इज माइनस थ्री लिखा जल्दी से, a2 की वैल्यू इज नाइन बाई टू, तो माइनस थ्री के नीचे नाइन बाई टू लिख दिया, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है। b1 की वैल्यू इज प्लस फोर या फिर सिर्फ फोर लिख दो, b2 की वैल्यू इज माइनस सिक्स, तो यहाँ पे अपॉन में माइनस सिक्स लिख दो, ठीक है। c1 की वैल्यू सर फाइव उधर है, सर फाइव को पहले इधर लाना पड़ेगा, है ना, कांस्टेंट टर्म को पहले इधर लाना पड़ता है, माइनस फाइव, तो c1 की value minus five, c2 की वैल्यू, अरे सर ये दूसरी वाली equation में तो कांस्टेंट टर्म इधर ही है, कोई दिक्कत नहीं है, तो प्लस फिफ्टीन बाई टू। समझ में आ रहा है? I hope guys, I hope कि आप लोग को बन रहा होगा, समझ में आ रहा होगा, बहुत आसान कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो जरा इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, टू ऊपर जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई, तो two into minus three is minus six upon nine बचा, ठीक है। ये अपन इसको माइनस फोर अपॉन सिक्स लिख देते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं, ये माइनस ऊपर लिख दिया, कर सकते हैं ना, ठीक है। टू यहाँ पे फिर से माइनस फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो माइनस टेन, तो ये आया माइनस टेन अपॉन फिफ्टीन, मेरे ख्याल से क्लियर होगा। अब जरा इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं, यहाँ पे इज इक्वल टू का साइन लगा देता हूं मैं। ऑलराइट गाइस, तो minus six upon nine is minus two by three, यहाँ पे लिख देता हूँ minus two by three, minus four upon six is minus two by three, अरे ये दोनों इक्वल आ गए, ठीक है। Ten upon fifteen is five two ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, माइनस टू बाई थ्री, अरे ये वही अपना कौन सा केस है, जरा देखो बगल में, मैं यहाँ पे थोड़ा इसको डब्बा बना देता हूँ, कौन सा केस है? तीनों चीजें इक्वल आ रही है, a one by a two, b one by b two, c one by c two. पहला वाला केस है, कौन सा? Infinitely many solution. क्या इस केस में सॉल्व करना पड़ेगा सर? अरे काय को सॉल्व करना पड़ेगा, बहुत सारे सॉल्यूशन है ना, इनफाइनाइट सॉल्यूशन है, तो निकालने की थोड़ी जरूरत है, निकाल थोड़ी बैठेंगे। जैसे कि मैंने कहा टाइम ही नहीं होता इतना, ठीक है। तो गाइस इस केस में भी आपको सॉल्व नहीं करना, आप लोग को सिर्फ इस केस में सॉल्व करना है। मेरे ख्याल से समझ में आ रहा होगा, बन गया होगा, ठीक है। तो गाइस ये है, ऐसे पता करते हैं कि कितने सॉल्यूशन है, इनफाइनाइट, यूनिक या फिर एक भी नहीं। समझ में आ रहा है? बस ये केसेस दिमाग में याद कर लो। और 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 ये चीज general form of linear equations या फिर pair of linear equations in two variables, समझ आया? अब यार इससे रिलेटेड ना कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं, जरा देखो, वो पक्का आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा एग्जाम में, तो जरा देखो उसको। ऑलराइट गाइस, तो यार ये जो क्वेश्चन है, ये जो इस कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन आने वाला है ना कि हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा ही आएगा, तो समझ लो। और जिस तरीके से मैं आप लोग को बताऊंगा ना, पूरा यूट्यूब छान लो, इस तरीके से किसी ने नहीं बताया होगा। And for the very same reason मैंने एकदम सेम क्वेश्चन लिया हुआ है। अभी ये सेम क्वेश्चन है पिछला वाला जो मैंने पिछला क्वेश्चन करवाया था, एकदम सेम क्वेश्चन है। तो सर फिर सर क्या मतलब हुआ? नहीं नहीं, नहीं सुनो, एक चेंज है। पिछले क्वेश्चन में यहां पर लिखा था फाइव, लेकिन यहां पर लिखा है के। अरे सर के क्या है सर? क्वेश्चन सुनो अब, ठीक है। बैकग्राउंड में फाइव याद रखना कि यहां पे फाइव था, ठीक है, लेकिन अभी के है। अब क्वेश्चन सुनो, क्वेश्चन क्या आएगा कि find the value of k। इस क्वेश्चन की बात करूं तो find the value of k for which this system of linear equation, मतलब for which this question has infinitely many solutions. ये कह रहे हैं कि k की वैल्यू बता दो भाई या बहन, k की वैल्यू बता दो जिसके लिए इस linear equation, system of linear equation के infinitely many solution होंगे। मतलब k की ऐसी क्या वैल्यू होगी, फिर आप अगर चेक करो तो infinitely many solution आ जाए। वो आपको और मुझे मिलकर पता करना है। कैसे करेंगे यार? अगर आप मेरे वीडियोस पुराने वीडियो से आ, मतलब फॉलो कर रहे हो तो एक बात आपको क्लियर होगी, और अगर नहीं क्लियर है तो आप भी सुनो। अगर आप लोग को कभी भी मैथ्स में एक variable की वैल्यू फाइंड करना है तो एक equation कहीं ना कहीं से होगी ही होगी, या नहीं होगी तो हमें बनाना पड़ेगा। और उस equation में जिस variable की वैल्यू आप लोग को फाइंड करना है वो variable होगा, और उसके अलावा कोई और variable नहीं होना चाहिए, तभी तो आप variable की वैल्यू फाइंड कर पाओगे। समझ में आ रहा है? फिर से रिपीट करता हूं, अगर एक variable की वैल्यू फाइंड करना है तो एक equation होना चाहिए, अगर दो Variables की वैल्यू फाइंड करना है तो दो equation होनी चाहिए, और ऐसे ही चलते जाओ चलते जाओ, ठीक है। तो right now we are interested in finding the value of k which is one variable. इसका मतलब k के फॉर्म में कोई equation होगी, k के फॉर्म में कोई equation होगी। समझ में आ रहा है? ठीक है। अब ये equation कहां से आएगी सर, इसमें सिर्फ k हो, मतलब ये equation तो है जिसमें k है, लेकिन यहाँ पे x और y भी है। नहीं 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 सर, आपने बोला कि एक ऐसी equation होनी चाहिए जिसमें सिर्फ और सिर्फ k हो, कहां से आएगी? अबे डरने की जरूरत नहीं है। क्या बोल रहे हैं क्वेश्चन में? Infinitely many solution. तो ये सोचो कि सबसे पहले तो चैप्टर में जो पढ़ा वहां पे infinitely many solution कहां पे पढ़ा था? यहीं पे पढ़ा था। तो कर दो ना, मत सोचो कुछ, मत सोचो कुछ, बस कर दो। क्या बोल रहे हैं? Infinitely many solution मतलब ये वाला केस। देखते हैं, देखते हैं यार, अभी अभी मत सोचो ना, देखते हैं, लगा के देखते हैं जरा, है ना। तो मैंने लिखा a one upon a two is equal to b one upon b two is equal to c one upon c two. कोई दिक्कत तो नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं। अब ए वन ए टू की वैल्यू डालता हूं, तो ए वन की वैल्यू कितनी? माइनस थ्री, यहां पे माइनस थ्री लिख देता हूं, व्हाइट से करता हूं ज्यादा अच्छे से दिखेगा। यहां पे लिख दिया मैंने माइनस थ्री, कोई दिक्कत तो नहीं। ए टू की वैल्यू कितनी? नाइन बाई टू, तो यहां पे नाइन बाई टू लिख देता हूं, यहां पे लिख दिया नाइन बाई टू, कोई दिक्कत तो नहीं, ठीक है, बस वैल्यू डाल रहा हूं यार, पिछले क्वेश्चन में भी डाली हुई थी। बी वन की वैल्यू फोर, तो यहाँ पे बी वन की जगह मैं लिख रहा हूं फोर। बी टू की वैल्यू कितनी? माइनस सिक्स, तो यहाँ पे लिख रहा हूं माइनस सिक्स। सी वन की वैल्यू कितनी? के की माइनस के, के की माइनस के, सर माइनस के सर, हाँ। तो यहाँ पे जैसे पिछले क्वेश्चन में माइनस फाइव लिखी थी ना, वैसे माइनस के। अबे के से डरने की जरूरत नहीं है, एक नंबर ही है जो आपको और मुझे मिलकर फाइंड आउट करना है, ठीक है। सी टू की वैल्यू कितनी? सी टू की वैल्यू फिफ्टीन बाय टू। तो हमारा मकसद था के की वैल्यू फाइंड करना, जिसके लिए हमारा मकसद बन गया कि एक equation चाहिए जिसमें सिर्फ के हो। क्या आ गई equation? अब एक नहीं तीन तीन आ गई। कैसे? एक ये, एक ये और एक ये, ठीक है। या तो आप इन दोनों equation का यूज कर लो, या तो आप इन दोनों equation का यूज कर लो, लेकिन यहाँ पे के नहीं है ना, तो ये नहीं होगी टेक्निकली, और या तो फिर इन दोनों equation का यूज कर लो। कौन सी करना है आपकी मर्जी, कोई भी करो सेम आंसर आएगा। मैं क्या कर रहा हूं, सीधी सीधी यूज कर लेता हूं ये दोनों वाली, कोई दिक्कत तो नहीं, कर लेते हैं। तो यार सबसे पहले थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो टू ऊपर जाके क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई सर, तो two into x two x, two into p two p, two into z two z, तो टू इंटू माइनस के, अबे माइनस टू के ना, डरने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है यार। तो ये आ जाएगा माइनस टू के। पता नहीं बच्चे ऐसी अटपटी सी equation सॉल्व करने में डर जाते हैं, डरना नहीं है, बन जाता है, ठीक है। नीचे एज इट इज लिख दिया फिफ्टीन, ठीक है। यहाँ पे क्या फोर और इसको काट लो तो टू और ये थ्री, तो ये आ गया minus two by three, minus ऊपर ले गया, कर सकते हैं ऐसा, है ना, ठीक है। ये ऐसा लिखा हुआ है वन अपॉन माइनस टू, इसको आप माइनस वन बाई टू लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सॉल्व कर लेते हैं, equation सॉल्व करना सबको आता है, मुझसे ज्यादा अच्छे से आता होगा, ठीक है गाइस। तो यार क्या करें, फिफ्टीन इधर आ जाएगा, fifteen into minus two is minus thirty, इसको जरा मिटा लेता हूं, बस समझाने के लिए बनाया था, यहां पे करता हूं ना। तो fifteen into two is minus two is minus thirty is equal to three into minus two के इज, किसी variable की वैल्यू फाइंड करने के लिए variable के साथ जितनी भी चीजें होती हैं सबको एक साइड फेंकते हैं, तो थ्री को काय को मैं variable के पास ले जा रहा हूं, जो variable के पास माइनस टू लिखा उसको नीचे लेके आऊंगा ना, सही बोल रहा हूं ना, अबे स्टेप बचेगी, ठीक है। हाँ तो माइनस टू को इधर लेके आ गया, मल्टीप्लीकेशन में था डिवाइड में आ गया, तो minus two into three is minus six, right, ये आ गया माइनस सिक्स, उधर लिखा सिर्फ और सिर्फ के, बात समझ में आ रही है। तो ये आपके के की वैल्यू आ गई। थोड़ा सिंप्लीफाई कर ले, माइनस से माइनस घटा, सिक्स फाइव थर्टी, तो आपके के की वैल्यू आ गई फाइव।
समझ आया गाइस? और याद करो, और याद करो पिछले क्वेश्चन में भी तो k की वैल्यू फाइव थी, तभी तो समझना, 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 ठीक है, समझना, समझना मतलब क्या था इस क्वेश्चन का वो समझना। पिछले क्वेश्चन में जब फाइव था, चेक करा तो infinitely many solutions आया। ये क्वेश्चन उल्टा है, वो बोल रहे हैं कि इन्फिनाइटली तो आएगा ही आएगा, तू मुझे k की ऐसी वैल्यू बता, तू मुझे k की ऐसी वैल्यू बता जिसके लिए infinitely many solutions आएगा। अब k की वैल्यू फाइव के अलावा गाइस कुछ भी रख के देख लो, यहाँ पे कुछ भी रख के देख लो, infinitely many solutions आएगा ही नहीं जब आप पता करने की कोशिश करोगे तो। K की वैल्यू सिर्फ फाइव रखोगे तो जाके infinitely many solutions आएगा। समझ में आया? दिस इज इट, ठीक है। ऐसे आएगा आपको क्वेश्चन कि किसी एक variable की वैल्यू बता दो जो छुपा होगा ये equation में कहीं ना कहीं। कैसे बताएंगे? ये करके, जो भी केस दिया हुआ है वो केस लगा के equation बना के उस variable की वैल्यू फाइंड करेंगे, ठीक है। चलते हैं और क्वेश्चन में, मजा आएगा, ठीक है यार। तो अब क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है इस k की वैल्यू बता दो। ये k और x मेरा थोड़ा सेम सेम लग रहा है, आप थोड़ा डिफरेंशिएट करने के लिए मैं ऐसा करता था ना। आपको क्या करना है, k की वैल्यू फाइंड आउट करना है। बोला क्या है सर? no solution बोला है, इनफाइनाइट बोला है या फिर यूनिक बोला है? no solution बोला है। क्या बोला? No solution. No solution का केस क्या है? अरे लिख दो, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। no solution का केस इज दिस, है ना। तो a one by a two is equal to b one by b two is equal to, sorry, is not equal to c one by c two, right. हमें k की वैल्यू पता करने के लिए, एक variable की वैल्यू पता करने के लिए एक equation चाहिए कहीं से। अरे आ जाएगी यहां से, जरा देखो a1 की वैल्यू कितनी, थ्री, तो थ्री लिख दिया। A2 की वैल्यू कितनी, k, डरने की जरूरत नहीं, a2 की वैल्यू k ही है ना। a2 is what, x का coefficient, x के आगे जो नंबर लिखा है तो x के आगे क्या लिखा है, k लिखा है, मतलब k, तो यहाँ पे लिख दिया k। डरने की जरूरत नहीं है ना गाइस। गाइस बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, a1 की वैल्यू पूछता हूं तो थ्री एक्स लिख देते हैं। अबे थ्री एक्स थोड़ी है, x कहां से आ गया, x के साथ जो लिखा हुआ है वो है, ठीक है। ऑल राइट, बी वन की वैल्यू कितनी, मैंने इज इक्वल टू का साइन क्यों लगाया, यहाँ पे लगा हुआ है, है ना, हमको पहले से पता है no solution है। ऑल राइट, तो बी वन की वैल्यू कितनी, माइनस फोर, तो यहाँ पे लिख दिया माइनस फोर। बी टू की वैल्यू कितनी, प्लस थ्री, सी वन की वैल्यू कितनी, प्लस सेवन, यहाँ पे नॉट इक्वल आएगा। बी टू की वैल्यू, सॉरी सी, सी टू की वैल्यू कितनी, माइनस फाइव। क्लियर है? अब कर लेते हैं सर, एक equation कौन सी है सर? अरे ये है equation, ये तो नहीं हो सकती ना, ये दोनों तो नहीं हो सकते ना, क्यों? क्योंकि यहाँ पे not equal to का, नॉट इक्वल टू का साइन लगा हुआ है, समझ में आ रहा है, ठीक है। तो निकाल लेते हैं यार, ये थ्री थ्री जा नाइन के ऊपर गया तो कितना आ गया, ये आ जाएगा four into, sorry minus four into k is minus four k is equal to three three जा नाइन। Equation सॉल्व कर रहे हैं बस, है ना। तो कितना आ गया ये, k is equals to nine upon minus four, k is equals to कितना आ गया, माइनस नाइन बाय फोर।
गाइस ये है आपके k की वैल्यू इस equation, इस इन Linear Equation के लिए। समझ में आ रहा है? बस ये करना है यार, कुछ भी नहीं करना कि k की कौन सी वैल्यू के लिए ये सिस्टम ऑफ Linear Equations के एक भी सॉल्यूशन नहीं होंगे। K की कौन सी वैल्यू के लिए सिस्टम ऑफ Linear Equations के एक भी सॉल्यूशन नहीं होंगे। कौन सी k की वैल्यू होगी? K की वैल्यू अगर आप यहाँ पे माइनस नाइन बाई फोर रख दो, कहने का मतलब बस ये है गाइस, अगर आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा तो कहने का मतलब बस ये है कि अगर आप k की जगह यहाँ पे माइनस नाइन बाई फोर रख दो और फिर चेक करो, ये साइन नहीं लगा के बस a one by a two, b one by b two, c one by c two लिख के, तो आप देखोगे ये दोनों चीजें तो इक्वल आ रही हैं और ये नॉट इक्वल आ रहा है। इसका मतलब क्या? No solution. समझ में आया? तो ये है गाइज आपके k की वैल्यू माइनस नाइन बाई फोर, जिसके लिए no solution आएगा। ये pair of linear equations in two variables का आंसर। समझ में आया? This is how simple this is. Clear है? एक आध क्वेश्चन और देखना है क्या? चलो देख लेते हैं, देख लो एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और, ठीक है, जरा देखो। अब है आखिरी पड़ाव, आखिरी क्वेश्चन। ये पता नहीं किसी कार्टून से याद आ रहा है मुझे। ये है आखिरी पड़ाव, कौन सा था याद नहीं आ रहा। आप लोग, आप लोग को याद आए तो कमेंट बॉक्स पे लिख देना, ठीक है, ठीक है, ठीक है। एनीवे ये तो क्वेश्चन है और पता नहीं ये, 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 ये क्वेश्चन देख के लोग डर जाते हैं, बच्चे डर जाते हैं। अबे डरने की जरूरत नहीं है यार, तुम लोग इतना क्यों डरते हो? विश्वास तो रखो खुद पे कि बन जाएगा, खुद से ही बन जाएगा। खुद से ट्राई करो एक बार। क्या लिखा है? K minus three x. Sir k minus three क्या? अरे क्यों डर रहा है, मुझे समझ में नहीं आता। अगर यहाँ पे फाइव एक्स लिखा होता तो डरते क्या? नहीं डरते ना, तो मत डरो ना यार। के माइनस थ्री क्या है? अरे एक नंबर है बस, के की वैल्यू नहीं पता हमें। के माइनस थ्री मिला के एक नंबर है बस, हमें के की वैल्यू नहीं पता। मान लो अगर के की वैल्यू फाइव होती, फाइव माइनस थ्री टू, मतलब एक्स का coefficient टू। वैसे यहाँ पे एक्स का coefficient कितना होगा? के माइनस थ्री। डरने की जरूरत नहीं है यार, ठीक है। ऑलराइट यार, ए टू की वैल्यू, सॉरी बी वन की वैल्यू कितनी? थ्री। सी वन की वैल्यू, सी वन की वैल्यू के इधर आएगा माइनस के, है ना, है ना, मैंने क्या बोला था, कांस्टेंट टर्म इधर होनी चाहिए, ठीक है। वैसे ही ए टू की वैल्यू के, डरने की जरूरत नहीं है। बी टू की वैल्यू के, सी टू की वैल्यू माइनस ट्वेल्व, ट्वेल्व इधर आ जाएगा ना। अब कर लेते हैं। सर क्या दिया हुआ है सर, जल्दी बताओ सर। no solution, यूनिक के इनफाइनाइट, आपको दिया हुआ है infinitely many solutions. क्या दिया हुआ है? Infinitely many solutions. कर लेते हैं, ठीक है। तो कौन सा केस है? ये वाला सर लगा लेते हैं, व्हाइट चौक से लिखता हूं, ठीक है। तो यार इनफाइनाइट में कहते हैं ये लोग कि A one upon A two आता है B one upon B two आता है C one upon C two के इक्वल, यही कहते हैं ना ये लोग। अब मैंने क्या बोला, के की वैल्यू निकालने के लिए एक equation की जरूरत चाहिए, एक equation की जरूरत है, कहां से आएगी? अबे आ गई यार, या तो ये यूज कर लो। समझना यार, यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। हम, हमको एक equation तो चाहिए, लेकिन हमारे पास तीन equation है। कैसे? एक या तो आप इन दोनों को इक्वेट कर सकते हो, या तो आप इन दोनों को इक्वेट कर सकते हो, या तो आप इन दोनों को इक्वेट कर सकते हो। समझ में आ रहा है? तीन equation है भैया, ठीक है। मैं यार कौन सी equation यूज करूं? ये यूज कर लूं? चलो यही कर लेता हूं, ये कर लूं, अरे जो आप बोलो, जो कौन सी आसान लग रही है, चलो बोलो कौन सी आसान लग रही है, ये लग रही है तो ये कर लेता हूँ, ठीक है। तो यार करते हैं जरा, तो माइनस से माइनस तो गया है ना, ये k इंटू के कितना हो जाएगा, k इंटू के कितना होता है, x into x is x square, two into two is two का स्क्वायर, थ्री इंटू थ्री इज थ्री का स्क्वायर, तो k into k is k square, डरने की जरूरत नहीं है, है ना, ठीक है यार। तो के स्क्वायर हो गया ये, k square is equal to twelve into three is thirty six. Sir k square की वैल्यू, सर के की वैल्यू कैसे निकालें? अब स्क्वायर इधर आके क्या हो जाता है, स्क्वायर रूट, तो स्क्वायर रूट ऑफ थर्टी सिक्स, लेकिन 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 गलती मत करना, स्क्वायर रूट तो होता है लेकिन दो वैल्यूज के साथ, क्या k की वैल्यू आएगी guys plus minus square root of thirty six which will give you k as plus minus six. मतलब गाइस k की दो वैल्यूज आ रही हैं, एक प्लस सिक्स और एक माइनस सिक्स। समझ में आया? ठीक है सर, कौन सी वैल्यू होगी सर, मतलब k की वैल्यू सिक्स पर ये सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस के infinitely many solutions होंगे या फिर k की वैल्यू माइनस सिक्स पर, वो आप लोग को चेक करना पड़ेगा। ठीक, कैसे? कुछ नहीं यार, यहां पे रख के देख लो, यहां पे सिक्स रखे तो six minus three is two, sorry क्या बोल रहा हूं मैं, सिक्स माइनस थ्री इज थ्री, यहाँ पे तो थ्री लिखा हुआ है, k की जगह सिक्स है ना, यहाँ पे जरा इसको लिख लेता हूं मैं, एक बार लिख के देख लेते हैं, इसको करके देख लेते हैं। यहाँ पे सिक्स माइनस थ्री लिखा तो थ्री, ठीक है गाइस देख के जाना ना, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे लिखा सिक्स, ठीक है, अभी अभी करके देख रहे हैं ना, यहाँ पे लिखा k की जगह सिक्स, यहाँ पे k की जगह कितना लिखा सिक्स, ठीक है। अब जरा करके देखते हैं, three by six is one by two, three by six is one by two, minus six by minus twelve is minus minus गया वन बाई टू, मतलब one by two, one by two, one by two equal है, मतलब infinitely many solution आ रहा है, मतलब k की वैल्यू सिक्स तो सही है अपनी, सही है। माइनस सिक्स पे चेक कर लेते हैं, तो गाइस यहाँ पे क्या लिखा था, यहाँ पे लिखा था k माइनस थ्री, तो k माइनस थ्री मतलब minus six minus three, minus six minus three is minus nine, तो गाइस यहाँ पे आ जाएगा माइनस माइनस नाइन। अग्री करते हो? मैं चेक कर रहा हूं बस कि सिक्स सही है या माइनस सिक्स सही है, सिक्स तो सही है ना। अब माइनस सिक्स रख के देखा तो यहाँ पे माइनस नाइन आया, यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे आएगा माइनस नाइन क्योंकि यहाँ पे k लिखा था। ऑल राइट गाइस, यहाँ पे सिक्स का क्या आएगा माइनस नाइन, यहाँ पे direct minus nine, sorry minus nine नहीं माइनस सिक्स रख रहा हूं ना, यहाँ पे माइनस सिक्स आएगा, माइनस सिक्स, और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे भी आएगा माइनस सिक्स। यहाँ पे माइनस नाइन क्यों आया था, क्योंकि यहाँ पे k माइनस थ्री लिखा था, यहाँ पे लिखा था k माइनस थ्री, तो k की value minus six, minus six minus three is minus nine, ठीक है। यहाँ पे क्या, यहाँ पे भी माइनस सिक्स कर दो बस, कोई दिक्कत तो नहीं। अब करते हैं तो यार minus nine upon minus six is minus से माइनस तो चला जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टू जा सिक्स, तो ये आएगा बेसिकली थ्री बाई टू। दिमाग में कर लो है ना, थ्री बाई टू दिमाग में ही करना है आपको, स्कूल में भी एग्जाम में भी दिमाग में ही करना है ये चीज, ठीक है। ये आ गया three by two, three upon minus six is three upon minus six is minus one by two, सही बोल रहा हूँ ना, three upon minus six minus one by two, नहीं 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 नहीं, ये दोनों वैल्यूज तो इक्वल नहीं आ रही, इसका मतलब क्या, खत्म क्वेश्चन, इसका मतलब माइनस सिक्स गलत है, सिक्स आपका सही है, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर सिक्स है, मतलब k की वैल्यू सिक्स पर इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस के infinitely many solutions आएंगे, k की वैल्यू सिक्स पर इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस के infinitely many solutions आएंगे। समझ में आया?
तो बस यार ये था आसान सा कॉन्सेप्ट। सबसे पहले तो ये चेक कर लो, ये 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 क्या लिखा हुआ है ये, इसकी मदद से कि कितने सॉल्यूशन होंगे। और अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन आ गया कि ए की वैल्यू निकालो, ए की वैल्यू निकालो, बी की वैल्यू निकालो, तो डरना मत, क्योंकि अब तो हमने वीडियो देख लिया है और कैसे निकालना है ये भी पता चल गया, समझ में आया। तो बस यही था वीडियो। ऑल राइट गाइस, तो यार बोर्ड देख के तो लग रहा है कि काफी मेहनत करके पढ़ा है, है ना, और वीडियो देख के भी आपको ये लगेगा कि काफी मेहनत करी है, ठीक है। तो यार अगर लग रहा है कि हम मेहनत कर रहे हैं और लग रहा है कि आप लोग को समझ में आ रहा है, आप लोग को बन रहा है, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, मजा आ रहा है पढ़ के यहाँ पे, तो शेयर करो ना यार, क्यों नहीं करके जा रहे हो? लाइक करो, सब्सक्राइब करो, मजा आएगा, ठीक है। हम लोग को मतलब मुझे और रोशन को खुशी मिलेगी, अच्छा लगेगा, आगे और अच्छा कंटेंट बनाने के लिए एनकरेजमेंट मिलेगा और वो जरूरी है, ठीक है। इसी के साथ गाइस मैं मिलता हूं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में, सीरीज का नेक्स्ट वीडियो, ठीक है। क्या होगा, क्या होगा, एलिमिनेशन मेथड होगा, ठीक है। ओके गाइस, टिल देन यार मस्त रहो, खुश रहो, मजे करो, चिल करो, ठीक है। Take care guys and see you, bye bye. Hi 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 के लिए ये वीडियो है। अरे सर कैसी बात कर रहे हो सर आप लोग, वो चिल्ला रहे हैं शेयर करो करके।
Wait.
Hold on guys.
Do like, share and subscribe. Ta-da!